नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। मिड डे मील योजना को लेकर लगातार रसोईया मांग कर रही हैं कि रसोइयों को न्यूनतम वेतन जहां सरकार की तरफ से लागू किया जाना चाहिए, वहीं मानदेय ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये महीने को लेकर इन सभी रसोईया कर्मचारियों ने एक बार फिर बड़ा आदेश जारी कर दिया है। वहीं बारह माह वेतन और वहीं अवकाश को लेकर इन सभी कर्मचारियां मांग को लेकर लगातार सरकार को अपना ज्ञापन सौंप रही हैं। वहीं इन सभी रसोइयों को न्यूनतम वेतन सरकार की तरफ से जारी किया जाए। वहीं बात करें नाहन में 18 जुलाई को होने वाले प्रदर्शन में भाग लेंगे मिड डे मील वर्कर। तो बात करें जहां हिमाचल प्रदेश शिमला से बड़ी अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां उच्च न्यायालय के 12 महीने का वेतन देने के फैसले को लेकर लागू करने की मांग इन सभी कर्मचारियों ने की है। वहीं mid day meal workers union Saraha खंड की बैठक में मांगों पर चर्चा हुई और जहां mid day meal workers union Saraha खंड की बैठक रविवार को सिट्टू कार्यालय सराहा में हुई, जहां इसमें सिट्टू के जिला महासचिव आशीष कुमार विशेष रूप से मौजूद रहे और बैठक में मिड डे मील कार्मिकों को की मांग पर चर्चा की गई। बैठक में वक्ताओं ने कहा कि माननीय उच्च न्यायालय की डबल बेंच ने मिड डे मील कर्मियों को 12 महीने का वेतन देने का फैसला सुनाया है, उसे सरकार को अविलंब लागू करना चाहिए। वहीं बैठक में सिट्टू महासचिव ने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने जो मिड डे मील वर्करों के बजट में कमी की है, उसका ही नतीजा है कि उनके उनको समय से वेतन नहीं मिल पा रहा है। वहीं केंद्र और प्रदेश सरकार इन कर्मियों के साथ अमानवीय व्यवहार कर रही है, वह इन्होंने आरोप लगाया। वहीं स्कूलों में शिक्षा शिक्षक एवं कर्मियों से अतिरिक्त कार्य भी करवा रहे हैं और नहीं तो नहीं करने पर उनको प्रताड़ित भी किया जा रहा है। वहीं सिट्टू पदाधिकारियों ने सरकार से मांग की कि इन कर्मियों को ढुलाई बिल दिया जाए और साथ में चुनाव में जो कार्य किया है उसके अतिरिक्त दिहाड़ी इन सभी कर्मचारियों को दिया जाए। इन मांगों को लेकर नाहन में 18 जुलाई को मिड डे मील वर्कर्स का प्रदर्शन होगा, जिसमें सभी कर्मी बड़ी संख्या में भाग लेंगे, ऐसा भी फैसला बैठक में लिया गया है। तो इन सभी कर्मचारियों ने मांग की कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की तर्ज पर मिड डे मील कार्मिकों को अवकाश देने, साथ में साल में दो बार वर्दी देने, साथ में मिड डे मील वर्कर्स की नौकरी से संबंधित 25 बच्चों की शर्त को हटाने की भी मांग की गई। इस अवसर पर सराहा इकाई अध्यक्ष ओम प्रकाश और साथ में अनिता श्याम दत्त, वहीं नरेश शर्मा, संजय विजयपाल, लता आशा बालाराम, वहीं अंजू भारतीय, सुनीता बिमला और आशा आदि आदि दर्जनों शामिल हुए। तो इन सभी कर्मचारियों ने मांग की कि रसोईया कर्मचारियों के अतिरिक्त कार्य का भी इन सभी रसोईया कर्मचारियों को भुगतान किया जाए। वहीं पिछले कई महीनों से इनका मानदेय जो रोका गया है, सभी का जल्द ही इनके खाते में डाला जाए। वहीं न्यूनतम वेतन इन सभी रसोईया कर्मचारियों को सरकार की तरफ से देना चाहिए। 18 जुलाई को यह एक महत्वपूर्ण विशाल धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसमें इन सभी की मांग को लेकर एक बार फिर सरकार को अपना ज्ञापन सौंपेंगी। तो सरकार जल्द ही इनकी मांग पूर्ण करे। इस विषय पर आप सभी अपनी क्या राय रखते हैं, कमेंट बॉक्स पे अपनी राय जरूर दें। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें।